Hello guys, welcome back again to your own YouTube channel. तो आपके लिए मैं एक बहुत बड़ी खुश्खबरी लेकर आया हूँ. So अभी-अभी Canada की जो Immigration Department है, IRCC, उसने अपने official website के ओपर update कर दिया है कि students को अब SDS category में visa apply करने के लिए 6 each bands लेने की जुरुरत नहीं है. With overall 6 bands आप apply कर पाएंगे. So ये उन students के लिए golden opportunity है, जिनके एक module में 5.5 रह रह रहे थे या 5 रह रहे थे. अब आप SDS file apply कर पाएंगे. और इसको update उन्होंने कर दिया है website के उपर. Note करें तो दो categories उन्होंने बना के रखी है. अगर आप 10 August से पहले apply करेंगे, तो आपको each skill में 6 each चाहिए होंगे. बट अगर आप 10 August के बाद apply करते हैं, तो यहाँ पे अब changes आ गए है. Minimum score of 6 with results from each of the 4 language abilities. अब जिस YouTuber को इतना सा समझ नहीं आ रहा है कि अलग-अलग proposition यूज़ करी है उन्होंने. वहाँ पे उन्होंने in लिखा था, यहाँ from लिखा है, जिसका मतलब होता है कि overall सब में से आपको 6 चाहिए, each में नहीं चाहिए. और CIC जो उनकी news agency है, उसने भी clarify किया है, clear शब्दों में लिखा है कि average चाहिए होगा, each module में नहीं चाहिए होगा, और जो भी लोग इस news को doubt कर रहे हैं, मैं आपको बता दूँ कि यह CIC जो है, वो उनकी partner news agency है, और इनके पास authentic resources होते हैं, इनके सीधा direct contacts होते हैं, high commission के साथ और उनकी agency के साथ, यह Indian news channels नहीं हैं, जो कि कुछ भी डाल देंगे, after authenticating only, they put things on their channel, यह आपके जो news publish करते हैं वो, so यह 100% accurate है, और इसकी information मैंने आपको 11 दिन पहले ही दी थी, through my resources, जो मेरे हैं IDP में उनके contact से, मैंने देख लिया था, कि उन्होंने update कर दिया है, circular भी आ गया था, वो मैंने read किया था, आपको बताया था, एक दो दिन late हो गया, but eventually आपका आ गया है, बढ़ हाँ, जिनको try करना है, five bands के साथ, वो भी कर सकते हैं, because try करने के बाद ही पता लगे है, कि success rate क्या है visa की, so this is an amazing news for each and every student, जो की struggle कर रहा था, एक module में, तो आपके लिए दरवाजे खुल गए हैं, आप apply कर सकते हैं Canada में, और अपने dream को पूरे कर सकते हैं, and this is 100% authentic news, अभी भी अगर किसी YouTuber को समझ नहीं आया, कि in और from में क्या difference होता है, वो मुझे message कर ले, मैं अच्छे से समझा दूँगा, so this is official, और जिसको भी confusion है, समझ नहीं आ रहा है, ज्यान से सोचिए, कि IDP न पार्टनर organization है, आपकी IRCC की और High Commission of Canada की, उनके direct contacts होते हैं, वो एक दूसरे के articles नहीं पढ़ते, उनकी direct बात होती है, तो ये confirm news है, अभी आप apply करिए, अपनी file ready करें, और जल्थे-जल apply करें, तक कि जारा students एक साथ करेंगे, तो हो सकता है, थोड़ा rush आ जाए, so make sure कि आप channel को subscribe करें, authentic information के लिए, और time से बहले ही आपको information मिल जाती है, यहाँ पे, so make sure to hit the bell icon, and जारा जारा शेर करें अपने दोस्तों के साथ, thank you so much.